और यहाँ तो चॉकलेट का खजजाना है सेंटा क्लास चॉकलेट मार्केट में लाती ही है इसमें हर एक दिन आपको नए गिफ्ट्स मिलते हैं हलो एवरिवान मैं हूँ रागणी और मैं हूँ अद्वाईट और स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल अकपलिन जर्मनी में तो जैसे आप देख रहे हैं थंड काफी बढ़ गई है और अब क्रिस्मस एक मैने पर ही आ गया है तो आज हम आपको लेके जा रहे हैं तो चलिए हमारे साथ हम देखते हैं यहां का माहोल कैसे होता है तो अभी हम आए हैं डूसलडॉर्फ के क्योनिक्स आले एरिया में जहां काफी ब्रैंडड शॉप्स है और अभी हम जा रहे हैं यहां के फेमस मॉल्ड कैलरिया काउफ़ोफ में तो स्टार्टिंग सेक्शन है क्रिस्मस डेकोरेटिव आइटिम्स का यहां आप डेकोरेशन या गिफ्टिंग रिलेटेड सारी चीज़े खरीच सकते हैं तो यह जो आप सोल्जर्स देख रहे हैं इन्हें कहते हैं नुस्कनैकर यानी नटक्रैकर एस पर जर्मन ट्रेडिशन्स यह गुड लग का सिंबॉल है जो आपके घर को बुरे साय से प्रोटेक्ट करते हैं और यहां पर देखें दोस्तों यह जो लाइटिंग है वो दूर से इतना क्यारा नजर आ रहा है और मुझे तो यह असली वाले कैंडल्स ही लग रहे थे बट अभी पास आने की पता चल रहे हैं कि यह तो इलेक्ट्रिक कैंडल्स है झाल्स ही लाइटिंग झाल्स है यहां इतने अनोखे डेकोरेटिव आइटम्स है कि क्या कहें अब यही देख लीजिए एक्स्क्लूजिव मेल बॉक्स फॉर सैंटा तो अब हम गुमते गुमते आ गए हैं कपडों के सेक्शन में तो मुझे विंटर जैकेट भी खरीदना है और ब्लाक फ्राइडे सेल भी चल रहा है तो देखते हैं कुछ इंट्रेस्टिंग मिलता है क्या नुवेंबर एंड के आराउंड विंटर कलेक्शन बहुत ही अच्छा होता है और काफी ओफर्स भी होते हैं तो अगर आपको विंटर की शॉपिंग करनी है तो यह सबसे सही टाइम है जर्मनी में क्रिस्मस की सबसे पहली निशानी है यह सैंटा क्लॉस चॉकलेट्स इसी वज़े से हरे चॉकलेट कमपनी अपनी सैंटा क्लॉस चॉकलेट मार्केट में लाती ही है यहां क्रिस्मस में चॉकलेट्स के साथ साथ कुकीज भी काफी फेमस है जिन में से यह एक फेमस ट्रेडिशनल कुकी है जिम्ट स्टेर्न क्रिस्मस टाइम पे जाम की भी काफी वराइटी होती है फ्रूट्स में जैसे आप देख रहे हैं ओरेंज, स्ट्रॉबेरी, मैंगो और चेरी फ्लेवर अवलेबल है लेकिन उसी के साथ साथ क्रिस्मस स्पेशल वाइनाक्स फ्रिूस्टुक यानि क्रिस्मस ब्रेकफास्ट जैम भी मिलता है कुकीज और चॉकलेट से भरा हुआ ये वाइनाक्स डोजर यानि कि क्रिस्मस ब्रेकफास भी गिफ्टिंग का एक काफी बढ़िया उप्शन है यहाँ इतनी चॉकलेट की वराइटी देखके हमने सोचा लेंड का चॉकलेट शॉप तो पासी है और क्रिस्मस टाइम भी चल रहा है तो यहाँ जाना तो बनता है क्यूंकि ये दिल मांगे मूर तो चलिए चलते हैं लेंड के चॉकलेट शॉप में ओन दवे हमें एक जगे काफी फीड दिखाई दी और जब हम आगे गए तो हमें ये दिखाई दिया यहाँ पे बहुत ही प्यारा सॉफ्ट टोईस का सरकस अरेंज किया है ये सारे टोईस स्टाइफ ब्राइंड के है जो की काफी पुरानी और फेमस जर्मन सॉफ्ट टोई कमपनी है अब हम पहुँच गये हैं लिंड के चॉकलेट शॉप में So, Linn Chocolates are third most consumed in Germany and they have wide variety of chocolates कॉक्ट इन के बहुत में So, Linn Chocolates इस section में यह ऐसे plastic bags रखे होते हैं तो आपको इसमें से एक bag उठा के उसमें chocolates बरने हैं और उन्हें वे करना है और यह आपको cost करेगा 3.79 euros per 100 grams और यहां तो chocolates का खज़ाना है और सबसे interesting बात यह है कि आप यहां जितनी मर्जी उतनी chocolates का combination कर सकते है कर सकते हैं तो जैसा आमने पहले कहा था Lint has wide variety of chocolates इनके पास तो ये chili flavor का भी chocolate है और उसी के साथ साथ इनके पास dark chocolates की भी बहुत ही ज़ादा variety है और ये वाला तो 100% dark chocolate है Oh my god, पता नी ये तो बहुत ही ज़ादा कड़वा होने वाला है तो यूरोप में Christmas की सबसे अवेटेड चीज होती है Christmas market तो यहाँ Dusseldorf में भी दो छोटे Christmas markets लगे हैं तो हम अब वही explore करने जा रहे हैं ये है पहला Christmas market जिसका नाम है Stairnavajnax Mart यानि कि Christmas market of stars ये काफी छोटा market है पर इसकी theme बहुत ही मस्त है तो हम अब बहुत है अब हम एंटर कर रहे हैं Second market जिसका नाम है Inglesian market यानि Angels market इस market में अपको सारे traditional decorative Christmas items मिलेंगे November के last Sunday से Christmas तक का time होता है Advent site यानि Advent time Advent जो एक Latin word है उसका मतलब होता है Arrival So Advent time का मतलब है Arrival of Christ इसे कहते हैं Advent Kranz और Advent Writh तो रिचुल ये है कि Advent time के हर Sunday पर इसमें से एक कैंडल जलाई जाती है यहां का और एक रिच्वल है वो है Advent calendar तो ये 1st से 24 December तक का calendar रहता है और इसमें हर एक दिन आपको नए gifts मिलते हैं और ये जो calendar है वो आप सारे age groups में gift कर सकते हैं और इसके भी अलग-अलग varieties मिलते हैं जैसे cosmetics का है, chocolate है, soft toys है, etc. तो दोस्तों थन काफी जादा बढ़ चुकी है जैसे आप देख सकते हैं मैंने अभी जैकेट भी पहन लिया है ये बहुत ही जादा comfortable है ये बहुत ही जादा कमफर्टेबल है तो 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 तोड़ीज वीडियो तो अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज इसे subscribe कीजिए तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए चूज आउफ विडियस दे हैं बाई